फ्यूचर्स एंड ऑप्शन सीरीज के छठे वीडियो में आज हम एक नए Option Greek के बारे में सीखेंगे जिसका नाम है Vega. पिछले वीडियोस में हमने सीखा कि Theta, Delta, Gamma ऑप्शन की प्रीमियम को किस तरह से अफेक्ट करते हैं। आज हम सीखेंगे Vega के बारे में। अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को बंद करके पहले वो देखो, ये वाला वीडियो अच्छे से समझ आएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Vega के बारे में समझने से पहले हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा वोलेटिलिटी क्या होती है। एक होती है हिस्टोरिकल वोलेटिलिटी। हिस्टोरिकल वोलेटिलिटी का मतलब हो गया कि जैसे कि चार्ट्स देखते हैं, राइट, उसी तरह पिछले ट्रेंड्स को, पिछली घटनाओं के बेस पे अगर मुझे वोलेटिलिटी को समझना हो तो मैं हिस्टोरिकल वोलेटिलिटी को रेफर करूंगा। अगर इसको बहुत ही आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूं तो let's take an example of this Bollywood industry कि क्रिसमस पे मूवी रिलीज करना, दिवाली पे मूवी रिलीज करना, ईद पे मूवी रिलीज करना, क्योंकि एक हॉलिडे सीजन होता है, लोग हॉलिडे मूड में होते हैं और इसलिए मूवीज़ के अच्छा बिजनेस करने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ये हमने हिस्टोरिकल ट्रेंड्स और स्टैट्स को देख के समझा है। इसीलिए आपने देखा होगा कि जो बिग बजट मूवीज़ होती हैं, जो बड़े-बड़े स्टार्स की मूवीज़ होती हैं, they generally try to release their movies on certain occasions. कैसे पता चलता है? क्योंकि हमने इस तरह की सक्सेस को रियलाइज़ किया हुआ है पास्ट में। इसी तरह वोलेटिलिटी, वोलेटिलिटी मार्केट में कब बढ़ती है? पास्ट में हमने कई बार देखा है कि कोई इलेक्शन का रिजल्ट आने वाला है या कोई की इवेंट प्लान्ड है, किसी कंपनी के रिजल्ट्स आने वाले हैं या कोई आरबीआई की कुछ पॉलिसी आने वाली है या फेड का कोई अनाउंसमेंट होने वाला है, तो उन दिनों से पहले किस तरह से वोलेटिलिटी इंक्रीज होती है। अगर हम उस टाइप की वोलेटिलिटी को रेफर करेंगे तो हम बोलेंगे हिस्टोरिकल वोलेटिलिटी। सो पास्ट के स्टैट्स को, डेटा को देख के जो अनुमान लगाया जाता है वोलेटिलिटी के बारे में, उसको हम बोलते हैं हिस्टोरिकल वोलेटिलिटी। Forecasted Volatility का मतलब है कि मैं पास्ट के नंबर्स को, स्टैट्स को रेफर ना करके किसी और तरीके से, किन्हीं और फैक्टर्स को कंसीडर करके अगर मैं वोलेटिलिटी को प्रिडिक्ट कर पाऊँ कि ये आगे क्या होगा, उसको बोलते हैं Forecasted Volatility. चलो इसको भी एक आसान से उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं। मान लेते हैं कि कोई, उम, किसी मूवी इंडस्ट्री के बहुत बड़े प्रोड्यूसर, डायरेक्टर राजा मौली हो गए या मणि रत्नम या संजय लीला भंसाली या कोई भी जिसने एक बहुत बड़ी मूवी बनाने का फैसला किया है जिसमें उन्होंने सारे बिग स्टार्स को ले लिया, शाहरुख खान, आमिर खान, अजय देवगन, अमिताभ बच्चन और इधर से अल्लू अर्जुन, महेश बाबू, सबको ले लिया, बड़ी स्टार कास्ट। अच्छा, ऐसी स्टार कास्ट के ऊपर कोई फिल्म पास्ट में बनी नहीं है।
तो हमारे पास हिस्टोरिकल डेटा नहीं है इसका, लेकिन जो इसमें फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं उन सब फैक्टर्स के बेस पे मुझे ऐसा लगता है कि this movie can be a big blockbuster. ठीक है, तो हम बिना पास्ट के डेटा को रेफर किए हुए भी कभी-कभी फोरकास्ट कर पाते हैं वोलेटिलिटी को। वोलेटिलिटी का मतलब कि बहुत तेज मूवमेंट आएगा, वो सिर्फ ऊपर प्राइस ऊपर जाएगी या सिर्फ प्राइस नीचे जाएगी उसकी बात नहीं, प्राइस में मूवमेंट आएगा। इसी तरह मार्केट में बिना हिस्टोरिकल डेटा का रेफरेंस लिए हुए वोलेटिलिटी को प्रिडिक्ट किया जाता है तो उसको बोलते हैं Forecasted Volatility. कैसे निकालते हैं? थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, क्योंकि देखो मार्केट जो है बहुत मैथमेटिकल है, बहुत सारे फैक्टर्स, बहुत सारे नो, पढ़े लिखे लोगों ने कि-, किताबें लिखी हैं, रिसर्च की हैं, रिसर्च पेपर्स लिखे हुए हैं और बहुत सारे फार्मूलाज डिराइव किए हुए हैं जिससे कि इन चीज़ों को निकाला जा सकता है। For your knowledge, for your reference only मैं बता दूं, इसे जो सबसे पॉपुलर मेथड है उसको बोलते हैं GARCH. इसका फुल फॉर्म आप पढ़ लेना, समझ लेना, मुझे नहीं पता है GARCH कैसे काम करता है, मैंने कभी यूज़ भी नहीं किया, बट आप जब सीख ही रहे हैं Option Greeks के बारे में और वोलेटिलिटी के बारे में तो आपको नॉलेज के लिए अच्छी चीज़ है। आ, GARCH के जो पॉपुलर मेथड्स हैं, जो पॉपुलर प्रोसेसेस हैं, I think GARCH one one और GARCH one two are very popular formulas और processes to predict financial markets volatility. अगर इस फार्मूला का देख के आप थोड़ा घबरा गए और आपको लग रहा है कि इसको समझना तो बहुत ही मुश्किल है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, तो गुड न्यूज़ ये है कि ये जानना ज़रूरी नहीं है। ये सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए, एक रेफरेंस के लिए मैं बता रहा हूँ। मुझे भी नहीं पता है कैसे काम करता है। एक ट्रेडर के लिए ये जानना ज़रूरी नहीं है और ट्रेडर जो होता है Forecasted Volatility पे जनरली काम करता भी नहीं है। और अगर आपको फिर भी इसमें इंटरेस्ट है, आपने पढ़ा है, तो ट्रेडिंग में इसका एक इंडिकेटर भी अवेलेबल है, अगर आप चाहें तो इसको ट्रेडिंग में ट्राई कर सकते हैं। Let me show you. Nifty में अगर आप जाएंगे इंडिकेटर्स में, if you find for GARCH, see you can find GARCH क्या वन वन, जैसे मैंने बोला था वन वन और one two are popular processes, GARCH processes बोलते हैं, जो आपको वोलेटिलिटी को गेज करने में हेल्प करता है और सॉरी फोरकास्ट करने में हेल्प करता है। ये इंडिकेटर कैसे काम करता है मुझे नहीं पता, अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप इसके बारे में गूगल पे और सर्च कर सकते हैं। मेरा नहीं है इंटरेस्ट, मैंने कभी यूज़ भी नहीं किया है, जस्ट फॉर नॉलेज सेक मैंने बताया। थर्ड है Implied Volatility, जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Implied Volatility क्या है, इसको भी एक आसान से उदाहरण से समझने की कोशिश करते हैं कि राजामौली सर ने एक बहुत बड़ी मूवी अनाउंस कर दी जिसमें सारी जो बिगेस्ट पॉसिबल स्टार कास्ट थी वो ले लिया। उन्होंने ये डिसाइड कर लिया इसको दिवाली पे रिलीज करेंगे, लेकिन फिर भी क्या ये गारंटी है कि वो मूवी हिट हो जाएगी? नहीं है, क्योंकि लोग भी बहुत सारी चीज़ें जानते समझते हैं। मान लो उसी वक्त कहीं वॉर स्टार्ट हो गया या इंडिया में ही कोई कोई एजिटेशन स्टार्ट हो गया, कर्फ्यू लग गया या को, कोविड आ गया, कुछ भी हो सकता है, हमें नहीं पता। खैर वो तो एक किसी के कंट्रोल में नहीं है। इसके अलावा भी एक और चीज़ होती है जिसको बोलते हैं मार्केट सेंटिमेंट। Implied Volatility जो होती है वो मार्केट सेंटिमेंट पे बेस्ड होती है। और किसको कैसे समझे, इसको समझते हैं, सब समझो एलआईसी का आईपीओ आने वाला था, कितने ज़्यादा मतलब ट्विटर पे, सोशल मीडिया पे, न्यूज़ चैनल्स पे उसका एक हवा बना दी गई एलआईसी, और रिटेल रिटेल इन्वेस्टर्स तो पागल हो गए एलआईसी जैसे उनके घर की कंपनी हो, क्योंकि हर आदमी ने कभी ना कभी एलआईसी पॉलिसी करवाई है, तो वो उनको उनको अपनी सी कंपनी लगती है। और इसकी वजह से ऐसा लग रहा था कि बहुत ज़्यादा हैविली सब्सक्राइब हो जाएगा, हर रिटेल इन्वेस्टर इसको सब्सक्राइब करेगा और इसलिए शायद इसमें लिस्टिंग गेन्स में मिल जाए, ऐसा बहुत हवा बनी हुई थी। लेकिन धीरे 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 जैसे जैसे आईपीओ की डेट नज़दीक आती चली गई, एक सोशल मीडिया पे सेंटिमेंट आने लगा कि शायद ये सब्सक्राइब भी ना हो पूरा, ठीक है, और शायद it is not a good idea to apply for LIC IPO. इसको बोलते हैं मार्केट सेंटिमेंट। आपने भी रियलाइज किया होगा कि जब एलआईसी का आईपीओ क्लोज होने वाला था, उससे पहले बहुत सारे लोगों ने अपनी एप्लीकेशंस तक विड्रॉ कर ली थी, क्योंकि उनको लग रहा था लिस्टिंग गेन छोड़ दो, यहाँ तो शायद लॉस भी हो जाए। This is called implied volatility. ठीक है, इसको फिर से राजा मौली सर की मूवी के एग्जाम्पल के एग्जाम्पल के तौर पे समझें तो हो सकता है कि एक बहुत बड़ी मूवी उन्होंने रिलीज मूवी प्लान कर ली हो जिसमें बेस्ट पॉसिबल स्टार कास्ट भी डाल दी हो, लेकिन सोशल मीडिया पे या सोशल मीडिया पे नहीं, मतलब ऐसे समझते हैं कि मार्केट में या व्यूअर्स जो ऑडियंस है उनके बीच में इस मूवी को लेके इतनी ज़्यादा हाइप हो गई कि उनको लगा कि ये मूवी तो देखना बेकार ही है। इतनी ज़्यादा बड़ी स्टार कास्ट होने की वजह से शायद स्टोरी लाइन स्ट्रांग नहीं होगी और जो अच्छे एक्टर्स हैं शायद उनको स्क्रीन टाइम ना मिले, ठीक है, और उन सबको स्क्रीन टाइम देने के चक्कर में शायद पूरा स्क्रिप्ट ही अच्छी ना हो। तो कुल मिला के मूवी के रिलीज होने से पहले एक मार्केट में सेंटिमेंट बन गया कि शायद ये मूवी अच्छी नहीं हो। तो सब कुछ होने के बावजूद भी हो सकता है मूवी फ्लॉप हो जाए। इसको बोलते हैं मार्केट सेंटिमेंट। इसी तरह अपना फाइनेंशियल मार्केट में भी Implied Volatility एक्चुअली Indicator है मार्केट सेंटिमेंट का, जो कि झूठ, सच, रूमर्स, अर्निंग्स अनाउंसमेंट, किसी और डिसीजन, कोई इलेक्शन रिजल्ट, किसी भी कारण से बन सकता है।
तो मुझे लगता है बहुत ही आसान भाषा में मैंने आपको हाई लेवल पे मोटा-मोटा बता दिया कि Implied Volatility क्या होती है और आपको शायद समझ आ गया। ये जो तीन वोलेटिलिटीज हमने देखी हैं, हिस्टोरिकल वोलेटिलिटी, फोरकास्टेड और इम्प्लाइड, में से हमारा इंटरेस्ट सिर्फ और सिर्फ Implied Volatility में है। ये तो अब, अब तक आप भी समझ गए होंगे। मार्केट के कॉन्टेक्स्ट में समझें तो वोलेटिलिटी का इंक्रीज होना का मतलब होता है कि मार्केट में मूवमेंट आएगा, प्राइस या तो ऊपर या नीचे जाएगी और तेजी से जाएगी, एक वोलेटिलिटी स्पाइक आएगा। अगर वोलेटिलिटी कम है तो उसका मतलब होगा कि मार्केट में मूवमेंट नहीं आएगा या बहुत कम आएगा, जो कि हमने मार्केट डेज वाले, जो हमने मार्केट प्रोफाइल वाली सीरीज बनाई है उसमें कई बार समझने की कोशिश की हम नेक्स्ट डे के मूवमेंट को कैसे गेज कर सकते हैं, प्रेडिक्ट कर सकते हैं based on market profiles. Implied volatility भी हमें ये हेल्प करता है समझने में कि मार्केट का मूवमेंट कैसा रहेगा। Implied Volatility को IV भी बोलते हैं। तो जब IV बढ़ेगी तो क्या होगा, प्राइस में मूवमेंट आएगा, यानी कि प्राइस ऊपर या नीचे किसी डायरेक्शन में मूव कर सकती है। सपोज करो इलेक्शन का रिजल्ट आना है तो उससे पहले क्या होगा, IV बढ़ जाएगी, बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। IV क्यों बढ़ जाएगी? क्योंकि एक अनसर्टेनिटी आ जाएगी मार्केट में, पता नहीं है कि इलेक्शन क्या का रिजल्ट क्या होगा। अगर कोई बहुत ही प्रिडिक्टेबल इवेंट है तो IV नहीं इतनी बढ़ती है, लेकिन एक अनप्रिडिक्टेबल इवेंट अगर होने वाला है जिसका कि हमें पता नहीं है क्या रिजल्ट आएगा, तो हमेशा क्या होता है, अनसर्टेनिटी बढ़ने की वजह से IV बढ़ जाती है। लेकिन अगर कोई ऐसा इवेंट नहीं होने वाला है तो और मार्केट में स्टेबिलिटी है तो IV बढ़ती नहीं है। ठीक है, IV क्या हो जाती है, कम हो जाती है। सिंपल है। Though IV helps to gauge the market sentiment, but it is purely based on the price, supply, demand, time value and order book of Nifty or Bank Nifty, not on fundamentals. तो ये जो है IV कैलकुलेट कैसे होती है, दो हम बात कर रहे हैं मार्केट सेंटिमेंट की, ठीक है, क्या लोग बातचीत कर रहे हैं, लोगों का क्या सोचना है, लोगों की क्या फीलिंग है मार्केट के बारे में, उसकी वजह से जब उसमें अनसर्टेनिटी का एलिमेंट आ जाता है तो IV बढ़ जाती है। लेकिन जब IV का नंबर जो कैलकुलेट होता है, जो आप देखते हो, जो VIX का नंबर है वो जो कैलकुलेट होता है, वो एक्चुअली फंडामेंटल्स पे बेस्ड नहीं होता है। ठीक है, मार्क हो सकता है फंडामेंटल्स मार्केट के बहुत अच्छे हो, लेकिन IV अनसर्टेनिटी दे सकता है आपको। IV is reflected in the price of the premium. अभी हम इसको और थोड़ा डिटेल में समझेंगे, लेकिन आपको प्रीमियम की प्राइस देख के ही समझ आएगा कि IV ज़्यादा है कि कम है। India VIX is the official IV index for Indian market. अगर आपने India VIX नहीं देखा है तो ज़रूर जाके देखो India VIX क्या है। फॉर योर रेफरेंस, अगर आप यहाँ पे देखोगे this is called India VIX. अभी जैसे 11.8 चल रहा है, ये India VIX है। सी देखो, कभी ये 24-25 भी जाता था, राइट, पिछले साल की बात है।
अभी काफ़ी टाइम से अगर आप देखोगे कि ये यहीं पे घूम रहा है दस के दस ग्यारह के आसपास। This defines the volatility in the market, ठीक है, यानी कि uncertainty in the market. Uncertainty कितनी है मार्केट में वो हमें India VIX बताता है, which is the official index. India VIX indicates the investors' perception of the market's volatility in the near term, next 30 calendar days. Very simple, मेरे ख्याल से सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि इस अगेन मैं बात कर रहा था कि ये सेंटिमेंट है, लोगों का क्या सोचना है कि वो बिग ब्लॉकबस्टर मूवी बनेगी कि नहीं बनेगी, कितनी बड़ी स्टार कास्ट ले लिया फिर भी नहीं बनी। एलआईसी का एक परसेप्शन था जिससे वो स्टार्ट हुआ, फाइनली लिस्टिंग से पहले परसेप्शन चेंज हो गया, ठीक है। उसी तरह India VIX बताता है कि मार्केट के बारे में जो इन्वेस्टर्स हैं उनका क्या परसेप्शन है अगले तीस दिन के लिए, वो India VIX से पता चलता है। The best bid ask rates for near month and the next month Nifty options contracts are used for computation of India VIX. कैसे कैलकुलेट होता है, जैसे मैंने बताया it's purely mathematical, इसमें फंडामेंटल्स को यूज नहीं किया जाता, लेकिन आप निफ्टी की ऑर्डर बुक इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करती है कि निफ्टी के ऑप्शन में ऑर्डर में ऑर्डर बुक क्या है, ऑर्डर बुक क्या बोल रही है। तो करंट मंथ और उसके अगले मंथ, राइट, जो बिड आस्क हमने बहुत डिटेल में मार्केट प्रोफाइल के वीडियो सीरीज में समझा था कि बिड एंड आस्क क्या होता है। सो, उसके बेस पे India VIX का कैलकुलेशन होता है। सो, अब तक जो हमने पढ़ा वो IV के बारे में, अभी तक हमने Vega के बारे में नहीं पढ़ा। तो धीरे-धीरे अब हम IV के टॉपिक को Vega से लिंक करेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा कि Vega जो आप ऑप्शन चेन में देखते हैं वो ऑप्शन की प्रीमियम को कैसे इफेक्ट करता है। चलो एग्जाम्पल लेते हैं कि बैंक निफ्टी स्पॉट प्राइस मान लेते हैं 45,500 पे चल रहा है और 45,000 का जो कॉल ऑप्शन की प्राइस है वो 90 है। दो हफ्ते हैं अभी एक्सपायरी में। आपको लगता है कि ये अच्छा ऑप्शन होगा अगर मैं इसको बेच दूं? देखो Intrinsic Value है नहीं इसमें, क्योंकि स्पॉट है 4500, ये आउट ऑफ द मनी की कॉल है, तो मुझे Intrinsic Value नहीं है। तो इसमें जो भी है वो है Theta वैल्यू है, राइट, टाइम डीके की वैल्यू है, लेकिन वो वैल्यू है बहुत कम है। मुझे रिस्क जो है वो पाँच सौ रुपये का है कि यहाँ पे या तो पाँच सौ रुपये ये ऊपर चला जाएगा बैंक निफ्टी अगले दो हफ्ते में और इन द मनी ये कॉल ऑप्शन पहुंच जाएगा, तो मुझे बहुत लॉस हो सकता है और Intrinsic Value जनरेट हो जाएगी, और या फिर नहीं जाएगा तो ये पूरे नाइन्टी रुपीज़ मुझे मिल जाएंगे। रिस्क है वो ज़्यादा है और रिवॉर्ड थोड़ा कम है। लेकिन अगर यही स्पॉट प्राइस, सॉरी यही फोर्टी फाइव थाउजेंड की कॉल ऑप्शन साढ़े तीन सौ रुपये पे मिले तो मुझे ये एक अच्छा सौदा लगता है कि फोर्टी फाइव थाउजेंड की कॉल ऑप्शन बेची जा सकती है, क्योंकि अब यहाँ पे क्या है, रिवॉर्ड ज़्यादा है। आप, आप सोच रहे होगे कि इतना डिफरेंस कैसे होगा 90 और 350। ये डिफरेंस जो है ना, देखो दोनों ही, दोनों ही का, दोनों ही सिनेरियो में आप देख रहे हो क्या चीज़ है, दोनों ही सिनेरियो में Intrinsic Value नहीं है, ठीक है, दोनों ही out of the money call option है। जो डिफरेंस, अच्छा दोनों में टाइम वैल्यू सेम है, राइट, टाइम वैल्यू इसमें भी दो हफ्ते, इसमें भी दो हफ्ते, तो डिफरेंस जो है ना, डिफरेंस है IV का। IV किस तरह से हमारे प्राइस की, प्रीमियम की प्राइस को इम्पैक्ट करती है, ये आपको प्रीमियम की प्राइस देख के ही पता चल जाता है। इन दोनों सिनेरियोज में भी क्या हुआ है कि यहाँ पे IV बहुत लो है, same out of the money call जिसमें कोई Intrinsic Value नहीं है, सिर्फ टाइम वैल्यू है, उसकी IV इतनी लो होने की वजह से उसका प्रीमियम बहुत लो है, और यहाँ पे IV बहुत हाई है जिसकी वजह से सेम कॉल ऑप्शन की प्रीमियम बहुत हाई है। तो इस कॉन्सेप्ट को, इस डेफिनेशन को एक बार अपने दिमाग में बिठा लो कि जब IV बढ़ती है तो ऑप्शन का प्रीमियम बढ़ेगा, IV घटेगी तो ऑप्शन का प्रीमियम घटेगा, लेकिन कितना बढ़ेगा या कितना घटेगा ये कैसे पता चलेगा, और वो हमें पता चलेगा Vega से। इसको जरा गौर से समझना, तो बहुत मुश्किल नहीं है लेकिन इतना आसान भी नहीं है। यहाँ पे जो मैंने एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस पे लिया है वह वोलेटिलिटी और यहाँ पे प्रीमियम का वैल्यू। तीन डिफरेंट कलर्स की लाइंस हैं। रेड कलर की लाइन जो है वो, वो सिनेरियो है जहाँ पे टाइम वैल्यू बहुत कम है, यानी कि days to expiry is just five days. Green वाली केस में डेज टू एक्सपायरी 15 है और ब्लू वाली लाइन के केस में डेज टू एक्सपायरी 30 है। ये वोलेटिलिटी है यानी कि IV है। तो अब आप गौर से देखो यहाँ पे जब VIX 15 था वहाँ से VIX जब डबल हो गया यानी कि 100% VIX ने जंप मार दिया, तो क्या कॉल ऑप्शन की प्रीमियम ने भी 100% जंप मारा? नहीं मारा, 75 टू 90। तो बड़ी जरूर है प्रीमियम, लेकिन कितनी बड़ी है? उतनी नहीं बढ़ी जितनी कि ग्रीन लाइन के केस में बढ़ी। ये 120 से 180 हो गई, ये 75 से 90 हो गई। यहाँ पे दोनों में डिफरेंस क्या था? डिफरेंस था डेज टू एक्सपायरी, यानी कि time value is playing a major role here कि प्रीमियम की वैल्यू वोलेटिलिटी के बढ़ने के साथ साथ कितना तेजी से बढ़ेगी। ब्लू लाइन के केस को समझो, डेज टू एक्सपायर 30 है, यानी कि at the beginning of the month की हम बात कर रहे हैं, जब कॉन्ट्रैक्ट जस्ट स्टार्ट हुआ है, अभी 30 दिन है मेरे पास एक्सपायरी में, उस वक्त अगर IV मेरा 15 था और वहां से IV यानी कि VIX मेरा बढ़ के 30 हो गया, यानी कि डबल हो गया, तो मैं देख रहा हूं कि जो प्रीमियम है, कॉल ऑप्शन के प्रीमियम की प्राइस भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, इवन डबल से भी ज़्यादा हो गई। तो यहाँ से हमें एक प्रिंसिपल समझ आ रहा है, एक बहुत ही खास बात समझ आ रही है। वो बात क्या है कि जो नंबर ऑफ डेज हैं एक्सपायरी में वो जितने ज़्यादा होंगे वोलेटिलिटी उतनी ज़्यादा बढ़ती है।
right, directly proportional to the number of days in expiry. At the start of a contract, the premiums will be maximum if volatility is high. जैसे कि हमने देखा डेज टू एक्सपायरी 30 है तो प्रीमियम्स मैक्सिमम हो जाती है अगर वोलेटिलिटी हाई है। वोलेटिलिटी जितनी ज़्यादा बढ़ेगी, राइट, उतनी ज़्यादा प्रीमियम हो जाएगी at the start of the month, because वहाँ पे हमारे पास जो नंबर ऑफ डेज हैं टू एक्सपायर वो सबसे ज़्यादा होंगे। इसलिए तो बेस्ट टाइम अगर ऑप्शन राइट करने का है तो that is the best time to write the options when volatility is high, IV बहुत ज़्यादा है या VIX बहुत ज़्यादा है और नंबर ऑफ डेज भी बहुत ज़्यादा है, तो मुझे उस वक्त सबसे ज़्यादा प्रीमियम खाने को मिलेगा। और जब वोलेटिलिटी जैसे जैसे मंथ बढ़ता चला जाएगा और वोलेटिलिटी कूल ऑफ होगी, वैसे वैसे प्रीमियम की प्राइस कूल ऑफ होगी और मुझे क्या मिलेगा, बहुत बड़ा प्रीमियम खाने को मिलेगा। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि मान लीजिए एक लोकसभा इलेक्शन है और उनका रिजल्ट आने वाला है। आप हमेशा देखना किसी भी बहुत ही की इवेंट से पहले IV बहुत ज़्यादा शूट अप हो जाती है, बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। वो इसलिए बढ़ जाती है क्योंकि मार्केट में एक अनसर्टेनिटी आ गई है और उसकी वजह से क्या होता है, प्रीमियम के प्राइस बहुत बढ़ जाती है, प्रीमियम वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और जैसे ही वो इवेंट ख़त्म होता है, जो ऑप्शन बायर्स होते हैं, चाहे प्राइस ऊपर जा रही हो, चाहे निफ्टी ऊपर जा रहा हो, लेकिन प्रीमियम की प्राइस गिर के नीचे आ जाती है। कारण क्या होता है, Volatility crash हो जाती है। इसको मार्केट की भाषा में vol crash होना भी बोलते हैं। तो एक बार फिर से समझते हैं क्या होता है वोलेटिलिटी का क्रैश होना। जब IV कूल ऑफ हो जाती है, आपकी प्राइस तो बढ़ रही है, यानी कि जो अंडरलाइंग है उसकी प्राइस बढ़ रही है, लेकिन वोलेटिलिटी गिरने की वजह से, IV गिरने की वजह से प्रीमियम की प्राइसेस गिरती चली जा रही हैं। तो हो सकता है कि निफ्टी 50 पॉइंट से बढ़ जाए, लेकिन वो कॉल ऑप्शन की प्रीमियम जिसका Delta 50 है, यानी कि 0.5 है, यानी कि अगर निफ्टी 50 पॉइंट से बढ़ा है तो वो कॉल ऑप्शन 25 पॉइंट से बढ़ना चाहिए, लेकिन वो 25 पॉइंट से बढ़ने के बजाय 5 पॉइंट से बढ़े या इवन 4 पॉइंट से कम हो जाए, ऐसा भी पॉसिबल है। डिपेंड करता है कि IV कितनी बुरी तरह से क्रैश हुई है। इसको जो vol crash है, ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जब कोई की इवेंट होने वाला होता है। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप एक ऑप्शन बायर हैं तो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि क्या आप बहुत हाई IV में के माहौल में ऑप्शन बाय कर रहे हैं और उसे होल्ड कर रहे हैं, चाहे प्राइस ऊपर चली जाए, लेकिन because IV crash हो जाएगी, यानी कि इलेक्शन का रिजल्ट आते ही अनसर्टेनिटी खत्म हो जाएगी, अनसर्टेनिटी खत्म होते ही Implied Volatility गिर जाएगी, Implied Volatility गिरते ही आपकी प्रीमियम की प्राइस भी गिर जाएगी। फर्क नहीं पड़ता है कि कॉल है या पुट है, दोनों ही केसेस में प्रीमियम की प्राइस गिर जाएगी। कितना गिरेगी वो भी हम समझेंगे Vega से, लेकिन आपको एक कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है कि vol crash होता क्या है। गूगल करना थोड़ा और इसके बारे में पढ़ना तो आपको समझ आ जाएगा, कुछ एग्जाम्पल्स देखना, ठीक है।
Where <clears throat> when there are fewer days to expiry and volatility shoots up. Suppose करो कि एक्सपायरी में तीन चार दिन बचे हैं और फिर IV बढ़ जाता है तो प्रीमियम तो बढ़ेगा, लेकिन उतना नहीं बढ़ेगा जितना अगर नंबर ऑफ डेज ज़्यादा होते एक्सपायरी में तब बढ़ता। ये कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गया प्रीमियम और IV के बीच में क्या रिलेशनशिप है, तो आप Vega की डेफिनेशन समझ पाएंगे। क्या होता है Vega? Vega जो है, vega of an option measures the rate of change of options value यानी कि premium with every percentage change in volatility. बिल्कुल डरने की जरूरत नहीं, मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ। मान लेते हैं कि 19,500 निफ्टी की जो स्ट्राइक प्राइस है उसकी, उसका Vega है एक्स, या मान लेते हैं एक्स का मानते हैं पाँच है, मान लेते हैं पाँच है। तो जब भी IV एक परसेंट से बढ़ेगी, है ना, तो जो उस ऑप्शन की जो प्रीमियम है वो पाँच से बढ़ेगी, यानी कि एक्स से बढ़ेगी, यानी कि Vega से बढ़ेगी। इसको मैं आपको वहां पे दिखाता हूं जहां पे ये आपको आसानी से समझ आएगा। ये निफ्टी का ऑप्शन चेन है, यहाँ पे आप IV देख सकते हैं, एनएसई की साइट पे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। ये तो बैंक निफ्टी है, मैं आपको निफ्टी दिखा देता हूँ। <clears throat> ठीक है, मान लेते हैं उन्नीस हज़ार आठ सौ है। उन्नीस हज़ार आठ सौ पे अगर आप IV देखोगे कितना चल रहा है, nine point seven seven percent चल रहा है। जब एक परसेंट से ये बढ़ेगा तो आप मुझे बताओ ये जो स्ट्राइक प्राइस जो इस वक्त चल रहा है इक्यावन नाइन्टी का, वो कितना बढ़ जाएगा? अगर वोलेटिलिटी में एक परसेंट से स्पाइक आया, यानी कि एक परसेंट वोलेटिलिटी ज़्यादा हो गई, तो मुझे ये बताओ कि ये जो इक्यावन नाइन्टी है ये कितना बढ़ेगा। ये मुझे किससे पता चलेगा? Vega से। Vega के जाने के लिए जो फ्री में आपको अवेलेबल है आजकल, सेंसिबल, सेंसिबल सबके लिए फ्री कर दिया है, बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है। आपको अब ऑप्शन चेन देखने के लिए या Option Greeks देखने के लिए किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। Alice Blue में भी आप देख सकते हैं। Alice Blue में अगर अकाउंट नहीं खुलवाया है तो मेरे रेफरल लिंक से ज़रूर खुलवा लेना। <laughs> ठीक है, सो देखो ये है उन्नीस हज़ार आठ सौ। अब ज़रा मैं यहाँ पे Option Greeks वाले टैब पे आता हूँ और यहाँ पे मैं देखता हूँ Vega कितना है, टेन है। टेन Vega होने का क्या मतलब हुआ कि अगर IV जो है वो एक परसेंट से बढ़ेगी तो ये जो ऑप्शन की प्राइस है उन्नीस हज़ार आठ सौ की जो कॉल ऑप्शन है इक्यावन नाइन्टी, वो नाइन्टी वन नाइन्टी हो जाएगी अगर बाकी सारे फैक्टर्स कांस्टेंट रहते हैं। बाकी सारे फैक्टर्स भी तो प्राइस को इम्फेक्ट करते हैं ना, लाइक Delta हो गया, Theta हो गया। लेकिन अगर आप ये मानो कि बाकी अगर सारे फैक्टर्स को मैं कांस्टेंट कर दूं तो IV एक परसेंट बढ़ने से या एक परसेंट कम होने से इस कॉल ऑप्शन, इस स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शन या पुट ऑप्शन की जो प्राइस है वो दस रुपए से बदल जाएगी, राइट। अगर एक परसेंट ऊपर हो गया तो ये नाइन्टी वन नाइन्टी हो जाएगी क्योंकि Vega टेन है।
और अगर एक परसेंट से नीचे चला गया तो ये 7190 हो जाएगी, क्योंकि Vega 10 है। क्लियर है? नहीं समझ आया पॉज करके दोबारा देखना, इससे आसान भाषा में कोई नहीं समझा पाएगा आपको, मुझे तो नहीं लगता कोई समझा पाएगा। ठीक है, तो Vega क्या है? Vega हमें ये बताता है कि IV के चेंज के रिस्पेक्ट में ऑप्शन की प्रीमियम की प्राइस कॉल या पुट की प्राइस में कितना चेंज होगा। For both C and P vega is always positive. तो मैं समझ रहा हूँ आपको Vega समझ आया होगा, Vega ऑप्शन की प्रीमियम प्राइस को कैसे अफेक्ट करता है ये समझ आया होगा। मुझे एक बहुत बढ़िया केस स्टडी मिली zerodha varsity पे। अगर आप zerodha varsity नहीं फॉलो करते तो ज़रूर फॉलो करो, बहुत अच्छा सोर्स है इन्फॉर्मेशन का, मोस्ट ऑथेंटिक सोर्स है। 24 अगस्त 2015 की बात है, उस दिन निफ्टी जो है लगभग 5% से गिरा था। अच्छा, जब निफ्टी 5% गिरेगा तो क्या होगा? कॉल ऑप्शन की प्राइस जो है वो गिरेगी और जो पुट ऑप्शन की प्राइस है वो बढ़ेगी, राइट। लेकिन सरप्राइजिंगली और स्ट्रेंजली क्या हुआ, 8600 यानी कि एट द मनी के बाहर, यानी कि आउट ऑफ द मनी की जो कॉल ऑप्शन की प्राइसेस थी वो कॉल ऑप्शन की प्राइसेस गिरने के बजाय बढ़ रही थी। अगर आपने Option Greeks के बारे में नहीं पढ़ा है, नहीं सीखा है, मेरे पिछले 3-4 वीडियो जो मैंने बनाए हैं वो नहीं देखे हैं, तो आप बोलोगे ये सब सट्टा है, मार्केट रिग्ड है, नंबर्स रिग्ड है, मैनिपुलेटेड है और टेक्निकल ग्लिच है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा Option Greeks के बारे में समझते हैं तो आप बिल्कुल बता पाएंगे, बिल्कुल समझ पाएंगे कि क्या हुआ होगा। क्या हुआ, जैसे ही प्राइसेस गिरी तो क्या हुआ होगा, प्राइसेस गिरते ही Implied Volatility जो है वो बुरी तरह से बढ़ गई होगी, राइट। IV जो है ना, IV शूट अप हुई होगी, IV शूट अप हुई होगी तो क्या हुआ होगा, कॉल और पुट ऑप्शंस दोनों की प्राइसेस बढ़ी होंगी। जैसा कि मैंने बताया, जब IV बढ़ेगी तो प्रीमियम की प्राइस बढ़ेगी, चाहे वो कॉल हो या पुट, वो दोनों की प्रीमियम की प्राइस बढ़ी। एक deep out of the money की कॉल को अगर मैं उठाऊं, जिसका कि Delta मान लेते हैं 0.05 है या 0.1 है, तो इतना बड़ा फॉल आने के बाद भी वो तो बहुत कम गिरा होगा। यानी कि अगर 500 पॉइंट निफ्टी गिरा है और अगर 0.1 है तो वो 85 पॉइंट गिरा है। लेकिन क्योंकि Implied Volatility बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो Vega की वजह से प्रीमियम की प्राइस बढ़ गई होगी, और क्योंकि ये deep out of the money था तो इतना गिरा ही नहीं फॉल की वजह से, क्योंकि Delta बहुत लो था तो इतना गिरा ही नहीं जितना कि Vega ने Implied Volatility को बढ़ने की वजह से कॉल की प्रीमियम को बढ़ा दिया। थोड़ा सोचना, फिर से वीडियो देखना, आपको ज़रूर समझ आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच।